नमस्कार, मैं अमन और आप देख रहे हैं VK NEWS. बकरी को बेगम बना दो, सही सुन रहे हैं आप, बकरी को बेगम बना दो। अरे मजाक नहीं भैया, सच में बकरी को बेगम का दर्जा देना चाहिए। वामपंथी सरकारों को इसके लिए तख्तियां निकालनी चाहिए। लिबरांडो को संसद के बाहर धरना देना शुरू कर देना चाहिए। कट्टरपंथियों की घोषणा भी कर देनी चाहिए। ऐसा हम आसमानी किताब पढ़ के नहीं कह रहे हैं, बल्कि ट्विटर पर यह उठ रही मांग को लेकर कह रहे हैं। ट्विटर पर मांग उठी है कि बकरी को बेगम घोषित किया जाए। अब मांग ट्विटर पर उठी है, यथासंभव मोर्चा भी खोल लेना चाहिए। ये सही समय है इन जैसे नेताओं को रंग में आने का। क्या मालूम बकरी को बेगम बनाने की मांग पूरी होते ही चुनाव के समीकरण भी बदल जाए। खैर, चुनाव का तो पता नहीं ये मांग क्यों उठ रही है, इस बारे में आपको बताते हैं। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अजीबोगरीब ट्रेंड चलते रहते हैं। अक्सर ये भी हो जाता है कि पुरानी खबरों के स्क्रीनशॉट्स को नए यूजर्स फिर से शेयर कर देते हैं और उस पर नई बहस का नया दौर शुरू हो जाता है। वहीं उस हैशटैग के समर्थन में ऐसी ऐसी बातें बताई जाती हैं जिनके बारे में बहुत से लोगों को पता ही नहीं होता। कुछ ऐसा ही मामला शुक्रवार को सामने आया, जहां देश में एक हैशटैग बकरी को बेगम घोषित करो बड़ी तेजी से ट्रेंड हुआ। उसके बाद तो मानो इससे जुड़ी चीजों को लेकर ही ट्वीट की बाढ़ सी आ गई। दरअसल इस हैशटैग का सहारा लेते हुए किसी यूजर्स ने सन 2018 की खबर की एक पुरानी खबर का स्क्रीनशॉट ट्विटर पर पोस्ट किया। करीब 16 घंटे बीतने के बावजूद ये हैशटैग ट्रेंड कर रहा है। इस पे अब तक 16,000 से ज्यादा रिट्वीट हो चुके हैं। दरअसल राजस्थान के बाड़मेर में एक युवक ने बकरी के साथ गंदा काम किया था, जिसकी तस्वीर बकरी पालन वाले व्यक्ति ने खींच ली थी और पुलिस में शिकायत दर्ज कर दी थी। इस तस्वीर का सहारा लेकर यूजर्स ने एक बार फिर से ट्विटर पर पुरानी खबर को ट्रेंड करा दिया। इसके बाद नेटिजन्स ने कैसे कैसे जवाब दिए ये भी देख लीजिए। पुष्पेंद्र नाम के ट्विटर यूजर ने लिखा, भारी मिस्टेक हो गया सर, एकदम ब्लंडर। एक और यूजर ने इसे बॉलीवुड की मूवी के हीरो के साथ मीम को जोड़ने की कोशिश की और लिखा, कांप काहे रही हो। वहीं एक चमचा नाम के ट्विटर हैंडल से भी जो जवाब दिया गया वो काफी फनी था। उन्होंने लिखा, अरे मोरी मैया जे का देख लियो। मतलब ऐसे ऐसे ट्रेंड तो वायरल हो रहे हैं जिसको देखकर भैया आप अपनी हंसी नहीं रोक पाएंगे। अब आपकी क्या राय इस पूरी खबर को लेकर हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए और ऐसी तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए देखते रहें VK NEWS.